आइए इस वीडियो के जरिए हम जानेंगे कि आपके कैरियर में क्या क्या ऑकरेंस होते हैं, कौन कौन सी महत्वपूर्ण घटनाएं होती हैं, उनको हम आपको Flow Chart के जरिए इस वीडियो के थ्रू दिखाएंगे। आइए देखते हैं कि एक PBOR का कैरियर किस तरह से आर्म्ड फोर्स के अंदर होता है। सबसे पहले आप इनरोल होते हैं एज ए रिक्रूट, उसके बाद आपको ट्रेनिंग दी जाती है। ट्रेनिंग के बाद आपका अटेस्टेशन, मस्टरिंग और क्लासिफिकेशन होता है और उसके बाद आपको यूनिट्स में पोस्ट कर दिया जाता है। ये यूनिट आपकी पीस यूनिट भी हो सकती है और फील्ड यूनिट भी। इस सर्विस के दौरान आपको प्रमोशंस और MACP मिलते हैं। जैसे ही आपकी कलर सर्विस पूरी होती है उसके बाद आप डिस्चार्ज होते हैं, उसके फाइनल सेटलमेंट में आ जाते हैं और जैसे ही आपका फाइनल सेटलमेंट हो जाता है आपका PPO generate होता है थ्रू स्पर्श और उसके बाद आप नॉन इफेक्टिव कैटेगरी में आ जाते हैं। आइए देखते हैं कि PBORS का Rank Structure कैसा है। सिपाही, नायक और हवलदार, ये तीनों जो रैंक है वो नॉन कमीशन्ड ऑफिसर के हैं। तो आपको जब आप रिक्रूट होते हैं उसके बाद उस समय आप सिपाही होते हैं, उसके बाद प्रमोशन के बाद आप नायक और उसके बाद आप हवलदार होते हैं। इसी तरह जूनियर कमीशन ऑफिसर जब होते हैं प्रमोशन के बाद तो आपको नायब सूबेदार, सूबेदार और सूबेदार मेजर दिया जाता है। और जब आप ऑनरी होते हैं तो आपको ऑनरी लेफ्टिनेंट और ऑनरी कैप्टन तक का आपको रैंक दिया जाता है। आइए इस Flow Chart के जरिए देखते हैं कि पार्ट 2 ऑर्डर किस तरह से पब्लिश होते हैं और उनका एडजस्टमेंट कैसे होता है। आप जिस किसी भी यूनिट में पोस्ट होते हैं वो यूनिट आपके पार्ट 2 ऑर्डर पब्लिश करती है। यूनिट अपने पार्ट 2 ऑर्डर पब्लिश करके उसकी कॉपी, हार्ड कॉपी और सॉफ्ट कॉपी जो है वो रिकॉर्ड ऑफिस को भेज देती है। जिस किसी यूनिट में अगर digitally sign part 2 order publish हो रहे हैं वहाँ पर सिर्फ सॉफ्ट कॉपी को भेजना होता है। रिकॉर्ड ऑफिस जो पार्ट 2 ऑर्डर आपकी यूनिट से आए हैं और इसके अलावा जो रिकॉर्ड ऑफिस पब्लिश कर रहा है वो दोनों पार्ट 2 ऑर्डर्स को PORS को भेज देता है। PORS इसको अपने डॉल्फिन सिस्टम में अपलोड करता है, उसको प्रोसेसिंग करता है और प्रोसेसिंग के दौरान जो आपके पार्ट 2 ऑर्डर बिल्कुल सही होते हैं वो आपके क्लियर हो जाते हैं और वो आपके MPS में आपके Pay एंड allowances के रूप में आपको दिखते हैं। और जो भी पार्ट 2 ऑर्डर आपको किसी भी कारण पर रिजेक्ट हो जाते हैं उनकी कॉपी आपके रिकॉर्ड ऑफिस को वापस कर दी जाती है। आइए देखते हैं कि किस तरह के पार्ट 2 ऑर्डर यूनिट पब्लिश करेगी और किस तरह के पार्ट 2 ऑर्डर आपके रिकॉर्ड ऑफिस में पब्लिश होंगे। जितने भी pay and allowances related part 2 order होंगे वो सारे part 2 order unit publish करती है।
जिस यूनिट में आप पोस्ट होते हैं वो यूनिट आपके Pay एंड allowances से रिलेटेड जितने भी पार्ट 2 ऑर्डर होंगे उसको पब्लिश करने के लिए जिम्मेदार है, रिस्पॉन्सिबल होती है। इसी तरह रिकॉर्ड ऑफिस जो है वो जितने भी प्रमोशन से, अपॉइंटमेंट से, पनिशमेंट से और Finance सेटलमेंट रिलेटेड जो भी पार्ट 2 ऑर्डर होंगे वो रिकॉर्ड ऑफिस पब्लिश करेगा। इसके अलावा जितनी भी आपकी पर्सनल इंफॉर्मेशन है, जो भी आपकी पर्सनल जानकारी होगी उससे रिलेटेड जो भी पार्ट 2 ऑर्डर होंगे वो पार्ट 2 ऑर्डर भी रिकॉर्ड ऑफिस पब्लिश करता है।